लेटेस्ट प्रोडक्ट की नॉलेज पाने के लिए सब्सक्राइब करें SS PRODUCTKnowledge, साथ ही प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भाई अगर आप सोलर लगवाना चाहते हैं तो एक किलोवाट सोलर का क्या प्राइस पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी रेट जो है ऊपर नीचे होता रहता है। अभी अक्टूबर 2021 के बाद जब से सोलर 12 परसेंट टैक्सेशन में आया तो उसके प्राइस में बहुत काफ़ी चेंजेस हो चुका है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि सोलर का क्या प्राइस रहेगा अगर आप एक किलोवाट सोलर लगवाना चाहते हैं तो पोली में क्या रहेगा, मोनो में और मोनो पर्क में और बाईफेशियल में, ये सारा आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो मैं Sangram Singh S S product knowledge YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, जानते हैं इसके बारे में और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो हम बात करें एक किलोवाट सोलर की। देखिए, अगर आप पोलीक्रिस्टलाइन पैनल में अगर आप एक किलोवाट सोलर लगवाना चाहते हैं, क्योंकि जो पॉलीक्रिस्टलाइन पैनल है सबसे ज़्यादा भारत में वही लगता है। अभी पॉलीक्रिस्टलाइन पैनल का अगर आप एक किलोवाट का प्लांट लगवाना चाहते हैं तो लगभग बत्तीस हज़ार रुपये की इस टाइम उसका प्राइस रेट चला हुआ है, लेकिन वो भी सही कंपनी का, अच्छी कंपनी का। और अगर आप इसको मोनो में लेना चाहें, अब मोनो का रेट जो है वो लगभग पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा है, यानी कि थर्टी सेवन थाउजेंड, अगर सैंतीस हज़ार रुपये आपको मोनो क्रिस्टलाइन पैनल के देने हैं। और इसी में एक नई टेक्नोलॉजी है भाई जो मोनोपर्क के नाम से जानी जाती है। मोनोपर्क में इस टाइम जो प्राइस रहेगा वो लगभग रहेगा तिरतालीस हज़ार रुपये के आसपास। और जो बाईफेशियल में अगर आप लेना चाहते हैं तो बाईफेशियल में भाई पचास हज़ार रुपये इस टाइम जो है सोलर का प्राइस चला हुआ है। सोलर का प्राइस वैसे कई कंपोनेंट पर डिपेंड करता है, पहले भी मैं काफ़ी वीडियो में बता चुका हूँ। भाई सबसे पहले तो हमारा सोलर पैनल है, आप किस ब्रांड का सोलर पैनल ले रहे हैं, किस टाइप का सोलर पैनल ले रहे हैं, यही जैसे पॉलीक्रिस्टलाइन है, मोनोक्रिस्टलाइन है, या फिर मोनोपर्क में है, या फिर नई नई टेक्नोलॉजी जो भारत में आ चुके हैं अभी <clears throat> कुछ पैनल जैसे पैनासोनिक ने एक अलग टेक्नोलॉजी में पैनल निकाला था तो वो थोड़ा और महंगा है। तो वो चीज़ें डिपेंड करते हैं हमारे सबसे पहले पैनल पर। दूसरा जो फैक्टर होता है इसमें, दूसरा हमारा डिपेंड करता है स्टैंड पर, भाई किस प्रकार का आप स्ट्रक्चर लगवा रहे हैं। अब कहीं लोकल्स में क्या होता है, वहाँ पर आपको लोहे का स्टैंड लगा देते हैं, लेकिन लोहे का स्टैंड जल्दी जंग पकड़ता है, तो लोहे का स्टैंड ना लगवाएं। उसके लिए अगर आप जीआई का स्टैंड लेते हैं, अब जीआई में फिर कई क्वालिटी हो जाती हैं, जैसे आ, भाई 1.2 mm में लगा देते हैं, कई जगह 1.6 mm में लगा देते हैं, या फिर 2 mm का स्ट्रक्चर चला हुआ है। और जो इंडस्ट्रियल में हमारा लगता है वहाँ 3 पॉइंट से ऊपर का ही स्ट्रक्चर लगता है। तो दूसरा हमारा फैक्टर डिपेंड करता है कि भाई आप किस टाइप का स्टैंड ले रहे हैं। अब स्ट्रक्चर अगर आपके पास अच्छा जीआई का है और अच्छा उसकी जो मोटाई है वो अच्छी है, यानी कि हैवी है, तो सीधी सी बात है वहाँ पर भी रेट आपका डिफरेंस करेगा। अब ये तो बात हो गई हमारे सोलर पैनल की और हमारे स्ट्रक्चर की। तीसरा फैक्टर इसमें आता है भाई हमारी जो इंस्टॉलेशन है वो किस प्रकार की है। अब लोकल्स में क्या होता है कि हम डायरेक्ट सीधा फास्टनर से हमारी जो इंस्टॉल इंस्टॉलेशन कर देते हैं, लेकिन जो सीधी हमारी फास्टनर्स की जो इंस्टॉलेशन होती है, अब अगर आप उसको इंडस्ट्रियल में करें तो इंडस्ट्रियल में आप डायरेक्ट फास्टनर से नहीं कर सकते, उसमें आपको केमिकल फिटिंग करनी पड़ती है, यानी कि वो केमिकल आता है, केमिकल डाल के आपको उसके अच्छे प्रकार से फिटिंग करनी पड़ती है। अब वहाँ जैसे ही आप केमिकलिंग इफेक्ट उसमें डालेंगे या केमिकल का उसमें उपयोग करेंगे तो वहाँ पर भी प्राइस जो है बढ़ जाता है आपका। और उसके बाद फिर हमारी रह जाती है वायरिंग वगैरह, लेबर वगैरह का खर्च, तो वो अलग अलग अपने अपने जो डीलर्स हैं या जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो लेबर का अपने अपने हिसाब से सभी अपना खर्च लेते हैं। तो ये चार पांच फैक्टर्स हैं जिन पर हमारा सोलर का प्राइस डिपेंड करता है। हमारा सोलर पैनल हो गया, स्टैंड हो गया, उसके बाद उसकी जो इंस्टॉलेशन हो गई, भाई हम सिंपल इंस्टॉलेशन कराए हैं फास्टनर की, या फिर हम उसमें केमिकल वगैरह की इंस्टॉलेशन करवा रहे हैं। दूसरा ये भी होता है कि भाई शेड पर उसकी इंस्टॉलेशन है या फिर हमारी रूफ पर उसकी इंस्टॉलेशन है, किस प्रकार की वहाँ पर जगह है। तो इंस्टॉलेशन में कई चीज़ें आ जाती हैं, इसके ऊपर मैं अलग से फिर कोई वीडियो बनाऊंगा। और फिर हमारी हो गई भाई वायरिंग की। अब वायरिंग में होता क्या है, कहीं जगह सिंपल कॉपर वायर इस्तेमाल कर लेते हैं तो वहाँ पर जो है उसका प्राइस कॉपर वायर का, सिंपल जो कॉपर वायर है उसका थोड़ा कम होता है। लेकिन वहीं अगर आप टिन कोटेड वायर लें, जिसको हम डीसी वायर भी बोलते हैं, या जिसको हम कह सकते हैं कि भाई स्पेशल सोलर के लिए जो वायर का इस्तेमाल होता है टिन कोटेड वायर का, तो वो कहीं ना कहीं उसमें जो है रेट में डिफरेंस करती है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जिन पर हमारा सोलर का प्राइस डिपेंड करता है। तो वो आपको देखना है, आप किस प्रकार का सोलर पैनल ले रहे हैं, क्या आप इंस्टॉलेशन करवा रहे हैं, कौन कौन सी चीज़ें आप लगवा रहे हैं। तो ये जो मैंने प्राइस बताया है भाई, ये प्राइस आपका बेसिक प्राइस है। अब एरिया से भी डिपेंड करता है। जैसे साउथ इंडिया में अगर आप हैं तो साउथ इंडिया में जो सोलर पैनल का रेट है वो नॉर्थ इंडिया की अपेक्षा अधिक है, तो वहाँ पर आपका प्राइस ज़्यादा रहेगा। और अगर आप जो मैंने ये तीन चार चीज़ें बताई इनमें आप चेंजेस करेंगे कि भाई आप स्टैंड थोड़ा हैवी ले रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको प्राइस ज़्यादा देना होगा। वायरिंग अगर आप अच्छी कराए हैं तो वहाँ पर आपको प्राइस ज़्यादा देना होगा। पैनल अगर आप मोनो में ले रहे हैं या मोनो पर्क में ले रहे हैं या फिर बाईफेशियल में ले रहे हैं तो वहाँ भी आपका प्राइस जो है ज़्यादा होगा। तो ये कुछ चीज़ें थी जिसमें हमने बताया कि भाई एक किलोवाट सोलर का प्राइस आपके लिए क्या रहेगा, किन किन फैक्टर्स पर ये डिपेंड करता है। तो इससे संबंधित अगर आपको कोई सवाल रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। हमारे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।